नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Stockisy में स्वागत है। दोस्तों, आज हम कुछ ऐसे stocks के बारे में बात करने वाले हैं जो stocks फंडामेंटली स्ट्रांग है और उनकी जो शेयर प्राइस होगी वो हंड्रेड रुपीस के अंदर होगी। तो आज का जो हमारा पहला शेयर होगा वो है घी लिमिटेड शेयर। इस शेयर को हम देखेंगे यहाँ पे तो इसका मार्केट कैपिटल यहाँ, यहाँ पे काफी छोटा है, वो है 178 करोड़। आपको यहाँ पे इसका मार्केट कैपिटल काफी छोटा दिख रहा होगा, लेकिन अगर आप इसके कर्ज को यहाँ पे देखेंगे तो इसका कर्ज का जो अमाउंट है वो भी काफी छोटा है, यानी कि जो इसका मार्केट कैपिटल है उससे काफी कम है इसका कर्ज। अगर ऐसा कुछ हमें दिखता है तो एक ये हमारे लिए एक पॉजिटिव इंडिकेशन होता है कि कंपनी का जो मार्केट कैपिटल है वो उसके कर्ज से यहाँ पे ज्यादा है, यानी कि कंपनी ऑलमोस्ट कर्ज मुक्त कंपनी होती है। अगर यहीं आप इसके रिटर्न ऑन इक्विटी को देखेंगे तो वो भी यहाँ पे आपको काफी अच्छा देखने मिलेगा कि इसका रिटर्न ऑन इक्विटी है 8.48 है और यहाँ पे इसकी सेल ग्रोथ 27% है। अगर आप ये देखना जाए कि कंपनी ने अपने कितने shares को यहाँ पे उन लोग ने यहाँ पे कर्ज में रखा हुआ है, यानी कि पैसे shares को अपने उधार देके यहाँ पे उन्होंने पैसे लिए हुए हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे उन्होंने 0% अपने shares को प्लेज किया हुआ है, यानी कि उनके सारे shares यहाँ पे मुक्त हैं। और यहीं अगर आप प्रमोटर्स की होल्डिंग देखेंगे तो आपको देखने मिलेगा कि यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग 50% से ज्यादा है, यानी कि 73.6% है। यहाँ पे कंपनी ने अच्छी खासी पकड़ यहाँ पे रखी हुई है, प्रमोटर्स की यहाँ पे अपने कंपनी पे एक अच्छी खासी यहाँ पे पकड़ है। अगर आप स्टॉक पी देखेंगे तो 10.7 और इंडस्ट्री पी 20.6 है, यानी कि यहाँ पे स्टॉक का पी काफी कम है। अगर हमें मौका मिले तो हम यहाँ पे अपने पैसे इस शेयर में यहाँ पे डाल सकते हैं। और इसके चार्ट को भी देखेंगे तो यहाँ पे भी इसका जो चार्ट है वो ना ही साइडवेज है ना ही आपको डायरेक्ट अप ट्रेंड दिख रहा है। तो इस शेयर में आप शॉर्ट टर्म के लिए invest कर सकते हैं, यानी कि इस शेयर में आप स्टॉप लॉस के साथ काम यहाँ पे कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे इन्वेस्टर्स का अगर investment देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एफ आईज और डी आईज का जो investment है वो काफी कम है, यानी कि नाम मात्र है। यहाँ पे उन्होंने ज्यादा investment नहीं किया है। लेकिन हम देखते हैं कि इस शेयर में हम कहाँ अपना investment बना सकते हैं। हम यहाँ ट्रेडिंग व्यू के वेबसाइट पे आप आके यहाँ पे shares को invest, यहाँ पे हम इसको एनालाइज करेंगे। अगर हम यहाँ पे इसको एनालाइज करें तो अगर हम यहाँ पे इसको 3 मंथ के चार्ट पे जाके देखेंगे तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा कि ये शेयर यहाँ पे एक अच्छा खासा यहाँ पे एक डिमांड जोन है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक डिमांड जोन बना हुआ है। तो अगर प्राइस इस रेंज में आती है, यहाँ पे अगर आपको आते हुए दिखे तो यहाँ पे आप अपना एक अमाउंट डाल सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस के साथ काम करना होगा।
प्राइस अगर 39.52 के आसपास आएगी तो यहाँ पे आप अपनी बाइंग करके, और जो ये कैंडल है इसका जो लो है, इसका लो है यहाँ पे 22.05, तो यहाँ पे आप अपना यहाँ पे स्टॉप लॉस रख के यहाँ पे एक अपनी एक बाइंग बना सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे अपने स्टॉप लॉस पे ध्यान देना होगा, विदाउट स्टॉप लॉस आप यहाँ पे ट्रेड ना करें। नेक्स्ट जो हम शेयर जिसको एनालाइज करने वाले हैं वो है S C I shipping corporation of India. अगर आप यहाँ पे देखें तो इसका जो मार्केट कैपिटल है वो काफी अच्छा दिख रहा होगा आपको कि यहाँ पे इसका मार्केट कैपिटल है 4234 करोड़ है। अगर यहीं आप इसके कर्ज को देखेंगे तो आपको देखने मिलेगा जो यहाँ पे इसका कर्ज है वो 2912 करोड़ है, यानी कि इसके मार्केट कैपिटल का आधा यहाँ पे इसका कर्ज है। लेकिन यहाँ पे हमारे लिए एक अच्छी बात ये है कि इसका मार्केट कैपिटल इसके कर्ज से यहाँ पे ज्यादा है और रिटर्न ऑन इक्विटी भी इसकी अच्छी 9.53 है और इसका सेल ग्रोथ 25.1% है। और ये कंपनी ने भी अपने सारे shares को यहाँ पे मुक्त रखा हुआ है, यानी कोई भी shares इन लोग ने यहाँ पे कर्ज में रख के पैसे नहीं लिए हुए हैं। और यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग 50% से ज्यादा आपको देखने मिलेगी, 63.8% यहाँ पे इनका जो है वो प्रमोटर्स की होल्डिंग है, यानी यहाँ पे प्रमोटर्स ने काफी अच्छी पकड़ बना रखी हुई है। अगर आप यहीं देखें तो आपको यहाँ पे एफ आईज और डी आईज का भी इंटरेस्ट देखने मिलेगा। एफ आईज ने यहाँ पे 3.30% का यहाँ पे investment रखा है और यहीं डी आईज ने एफ आईज से भी ज्यादा अपना investment बना रखा हुआ है, 7.47 यहाँ पे इसका investment है। तो हमें यहाँ पे ये देखना है कि ये शेयर हमें कब और कहाँ अपने investment बनाने का मौका दे रहा है। अगर मौका नहीं है तो आपको थोड़ा वेट करना होगा, इस शेयर को अपने वॉच लिस्ट में रखिए, जब आपको मौका मिले तब आप इस शेयर में अपने investment बना सकते हैं। जैसे कि आप देखेंगे कि इस समय हम यहाँ पर इसके थ्री मंथ चार्ट पे हैं एस एस सी आई के, तो यहाँ पे भी आपको एक डिमांड जोन देखने मिलेगा किस तरह प्राइस यहाँ पे काफी अच्छा डिमांड जोन बनाया हुआ है। प्राइस जब इस रेंज में आएगी यहाँ पर, तो अब यहाँ पे आप अपना एक छोटा सा investment बना सकते हैं। प्राइस है, इस कैंडल का जो हाई रहेगा, इस कैंडल का हाई है 66.80, यानी कि इस समय जो इसका करंट प्राइस चल रहा है वो है 90.60 चल रहा है। तो हमें थोड़ा वेट करना होगा, जब प्राइस यहाँ पे आएगी तब यहाँ पे हम अपनी एक बाइंग की पोजीशन बनाएंगे। और जो हमारा स्टॉप लॉस होगा इस कैंडल का जो लो है, यानी कि इस कैंडल का लो है 35.50, इस कैंडल का जो लो है वो हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस बन जाएगा। और आप यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना ना भूलें, जब भी आप कोई ट्रेडिंग करते हैं तो स्टॉप लॉस के साथ ही काम करें।
नेक्स्ट जो हमारा शेयर है वो है C E S C limited. यहाँ पे आप देखेंगे कि इसका जो मार्केट कैपिटल है वो काफी, यहाँ पे आपको nine thousand two zero crore देखने मिलेगा। लेकिन अगर आप इसके कर्ज को देखेंगे तो यहाँ पे इसका जो कर्ज है मार्केट कैपिटल से काफी ज्यादा है, यानी कि ये चीजें हमें इंडिकेट कर रही हैं शेयर में हम investment तो नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, अगर और चीजों को अगर आप यहाँ पे देखें, इसके रिटर्न ऑन इक्विटी को 13.4% है, प्रमोटर्स की होल्डिंग आपको काफी अच्छी देखने मिलेगी 52.10 है, और कंपनी ने अपने कर्ज को भी यहाँ पे प्लेस नहीं किया हुआ है, उन्होंने अपने सारे shares को यहाँ पे मुक्त रखा हुआ है। लेकिन आपको एक चीज यहाँ पे ये ध्यान देनी है कि इसका जो मार्केट कैपिटल है इसके डेट से काफी कम है, तो यहाँ पे आपको सावधान होने की जरूरत है। अगर आप चाहें तो इस शेयर में स्टॉप लॉस के साथ अपना एक छोटा सा investment बना सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे चार्ट में इसके दिखे कि हाँ यहाँ पे हमें बाइंग करनी है, तभी इस शेयर में आप यहाँ पे अपनी बाइंग की पोजीशन बनाएं, नहीं तो आप इस शेयर को यहाँ पे इग्नोर करिए। पहले आपको जाना है इधर थ्री मंथ के चार्ट पे और आपको देखना है कि यहाँ पे कहाँ आपको बाइंग की अपनी पोजीशन बनते हुए दिख रही है। तो यहाँ थ्री मंथ के चार्ट पे तो नहीं है, हम जाएंगे इसके वन मंथ के चार्ट पे। अगर आपको कहीं पे कोई पॉजिटिव इंडिकेशन मिले या फिर कोई आपको डिमांड जोन मिले या फिर कोई बुलिश इंडिकेशन मिले, जैसे कि कोई बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न फॉर्म होता है, तब इस शेयर में हम बाइंग अपनी बना सकते हैं। जैसे कि अगर यहाँ पे जिस तरह नीचे की ओर आ रहा है और नीचे की ओर आते आते इस रेंज में इसने अगर कोई बुलिश इंडिकेशन दिया आपको, जैसे कि कोई यहाँ पे उसने कोई बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न फॉर्म कर दिया, तो हमारे लिए पॉजिटिव इंडिकेशन है, तब यहाँ पे हम अपनी एक लॉन्ग की पोजीशन बना सकते हैं। जब तक इसमें कोई पॉजिटिव इंडिकेशन न दिखे तब तक इस शेयर से आप दूर रहिए और इस शेयर को अपने वॉच लिस्ट में रख लीजिए। नेक्स्ट जो हमारा शेयर है वो है L T food. L T food में अगर आप देखेंगे तो इसका मार्केट कैपिटल है three thousand four hundred one crore है और इस कंपनी का कर्ज one thousand three hundred ninety two crore, यानी कि जो इसका कर्ज है काफी कम है इसके मार्केट कैपिटल से। तो ये चीजें हमारे हमारे लिए पॉजिटिव इंडिकेशन है। नेक्स्ट अगर आप इसके रिटर्न ऑन इक्विटी को देखेंगे तो वो भी काफी अच्छा है, 15.6 ये इसका यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी है और ये काफी अच्छा रिटर्न ऑन इक्विटी है। इसकी सेल ग्रोथ भी काफी अच्छी है, 31.4% यहाँ पे इसकी सेल ग्रोथ हमें दिख रही है और इसका जो शेयर है यहाँ पे पूरी तरह से मुक्त है। यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग भी 52% है। और एक चीज अगर आप यहाँ पे देखें तो ये सही टाइम है इसमें investment करने का, यानी अगर आप देखें स्टॉक का पीई यहाँ पे 9.83 है, इंडस्ट्री का पीई यहाँ पे 43.9, यानी कि चीजें ये दर्शा रही है कि अगर चार्ट में आपको मौका मिल रहा है, दावत के एलटी फूड के चार्ट में अगर आपको मौका मिल रहा है तो आप इस शेयर में अपना पैसा डाल सकते हैं। हम इसको अपने चार्ट पे जाके देखेंगे कि हम इसमें कहाँ अपना investment बना सकते हैं।
हम इस चार्ट के आ गए हैं मंथली चार्ट पे। मंथली चार्ट पे देखेंगे कहाँ पे हम अपनी एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारा बात जो बाइंग का पोजीशन है वो यहाँ पे काफी नीचे है यहाँ पे, लेकिन आपको ध्यान देना है अगर आपको मौका मिले ऊपर की ओर कि अगर जैसे ही प्राइस नीचे की ओर आते आते उसने बीच में ही कहीं एक कोई अगर डिमांड जोन बना दिया या फिर बुलिश कोई कैंडलस्टिक पैटर्न फॉर्म करता है तो हम वहां पे अपनी एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। अगर हम थ्री मंथ के चार्ट पे जाके देखें तो यहाँ पर कहीं है हमारे लिए बाइंग की पोजीशन बनाना। यही चीज़ हम मैंने अपने ट्वेल्व मंथ के चार्ट पे भी देखी थी, तो हमें थोड़ा वेट करना होगा। प्राइस जब नीचे की ओर आएगी और नीचे की ओर आने पे यहाँ पे कुछ हमें बुलिश इंडिकेशन देगी या फिर कोई डिमांड जोन हमारे लिए नया बनता है या फिर कोई कैंडल स्टिक पैटर्न बन जाता है, बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न, तो फिर हम यहाँ पे अपनी एक लॉन्ग की पोजीशन बना सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा शेयर है वो है टाइम टेक्नो। यहाँ पे जो इसका मार्केट कैपिटल है वो है one thousand nine hundred twenty nine crore है और यहाँ पे उसका कर्ज 892 करोड़, यानी कि इसका मार्केट कैपिटल काफी अच्छा है, इसके कर्ज से काफी ज्यादा है यहाँ पे मार्केट कैपिटल, जो कि हमारे लिए एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। यहाँ पे इसका रिटर्न ऑन इक्विटी काफी अच्छा है, 9.44 है। और अगर आप यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग देखेंगे तो वो भी 50% से ज्यादा है, यहाँ पे 51.3% यहाँ पे इसका जो है मार्केट प्रमोटर्स की होल्डिंग है, यानी उन्होंने काफी अच्छी पकड़ यहाँ पे बना रखी है। और स्टॉक का पी यहाँ पे 9.14 है, इंडस्ट्री का पी 28.8 है, यानी कि यहाँ पे ये चीजें हमें दर्शा रही कि अगर आपको मौका मिले, चार्ट में कोई टेक्निकल आपका एनालाइज है जिससे कि आपको पता चले कि यहाँ पे आपको बाइंग करनी चाहिए, तब आप इस शेयर में अपनी एक बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पे जाएं अपने टाइम टेक्नो में, हम उसके nse के चार्ट पे आ गए। अब हमें ये देखना है कि यहाँ कहीं हमारे लिए बाइंग की पोजीशन बन रही है या नहीं। यहाँ पे अगर प्राइस इस रेंज में आएगी, यहाँ पर इस रेंज में आने पर अगर हमें मौका मिले, अगर प्राइस यहाँ पे आती है और उस समय मार्केट जो है कि पॉजिटिव है और यहाँ पे आने पे इसने हमें कोई बुलिश इंडिकेशन दिया, यहाँ पे हमें कुछ ब्रेकआउट्स मिल रहे हैं या फिर यहाँ बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न फॉर्म होता है इस रेंज में, तो यहाँ पे हम अपनी एक बाइंग की पोजीशन बना लेंगे। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि हमने आज पांच shares को यहाँ पे एनालाइज किया है। ये सारे shares जो है फंडामेंटली काफी अच्छे हैं, लेकिन आपको इन stocks में काफी सतर्क होके शॉर्ट टर्म के लिए investment करना चाहिए। और जब भी आप इस stocks में ट्रेड करें तो आप अपना काम इसमें स्टॉप लॉस के साथ ही करें, बिना स्टॉप लॉस के ना करें।
क्योंकि stocks को आप देख सकते हैं कि काफ़ी टाइम से नीचे की ओर ट्रेड कर रहे हैं, जो कि हमारे लिए अगर हम विदाउट स्टॉप लॉस करेंगे तो हो सकता है मार्केट की कंडीशन अच्छी होने के न कारण ये प्राइस डायरेक्ट और नीचे की ओर ट्रेड कर सकते हैं, इसलिए बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड ना करें। तो दोस्तों आज के लिए नहीं रुकना, अगर टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके जरूर पूछिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करें। हम आपसे जल्द मिलेंगे नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।